सबसे बड़ी बात जो है, सबसे बड़ी बात जो है, अब मैं फ्रीडम और Discipline पे आता हूं। फ्रीडम और Discipline पे जो मैं अब जो है आता हूं। What is the meaning of discipline? What is the discipline word जो है वो कौन से वर्ड से आया है? Again discipline is one of your greatest wealths. आपकी सबसे बड़ी संपत्ति आपका Discipline है। Discipline word has come from the word disciple. आप में से जो लोग अंग्रेजी में थोड़ा सा, जिनका जो लोग अंग्रेजी में थोड़े से अभ्यस्त है, वो लोग समझेंगे कि Disciple मतलब क्या है। Disciple मतलब student, शिष्य। Actually real word is not student, शिष्य, विद्यार्थी नहीं शिष्य। विद्यार्थी और शिष्य में यही फर्क है। विद्यार्थी एक कॉन्ट्रेक्चुअल होता है, टीचर student का रिलेशनशिप एक कॉन्ट्रेक्चुअल होता है, लेकिन शिष्य, शिष्य अलग होता है। Disciple यानी शिष्य, और शिष्य को Discipline में रहना पड़ता था पहले जब वो गुरुकुल में रहते थे। सुबह चार बजे उठ के स्नान करो, ये करो, व्हाटएवर, वो सब मुझे डिटेल में समझाने की जरूरत है। Disciple मीन्स शिष्य, और वो Disciple से आया है Discipline, एक शिष्य की तरह ग्रहण करना, एक शिष्य की तरह ग्रहण करना। Disciple word has come from the word, discipline word has come from the word disciple, यानी शिष्य, एक शिष्य की तरह ग्रहण करना। और ये एक शिष्य की तरह ग्रहण करना जब आपको आ गया, ये आपका सबसे बड़ा, आपका सबसे बड़ा जो है ये Discipline जो है ये सबसे बड़ा, क्योंकि बाकी के सभी Wealth जो है, बाकी की सभी संपत्तियां इस Discipline से आती है। विल पावर कहां से आता है? Discipline से आता है। Health कहां से आती है? Discipline से आती है। अलग अलग संसाधन, भौतिक संसाधन, मेरी Health, क्योंकि याद रखो एक चीज हमेशा याद रखो, हम्म एक चीज हमेशा याद रखो कि जान है तो जहान है। लिख लो, चाहो तो लिख लो, थोड़ा सा टाइम दे रहा हूं। जान है तो जहान है, और स्वास्थ्य है तो धंधा है, नहीं तो कुछ भी नहीं है। जान है तो जहान है, स्वास्थ्य है तो धंधा है। तो स्वास्थ्य इतना बड़ा, अब ये स्वास्थ्य आपका ये Wealth आपके पास कैसे रहेगी? ये तभी रहेगी व्हेन यू आर disciplined, खाने पीने में disciplined. और इसमें, और अभी पिछले कुछ महीनों में जो Health रिलेटेड इश्यूज मैं फेस कर चुका हूं, मुझे और भी समझ में आ गया है कि अब मुझे और भी कैसे उत्थान करना है, यहां पर कहां कहां पर मैं कमजोर था। अब मैं कभी भी अपने परिवार को, अपने चाहने वालों को उस स्टेज से नहीं गुजारना चाहता। अभी जो रिसेंटली जो हुआ है, कहां पर, कहीं पर तो कुछ एनर्जी में कमी थी, मुझे समझ में आ गई है वो। खास करके जब शिल्पा मैडम का सेशन मैंने अटेंड किया, मुझे समझ में आ गया था कि कहां पर वो एक जगह एनर्जी की कहीं पर कुछ कमी थी।
अब मजाल है कुछ हो जाए Ajay Shesh, because of that discipline. एक शिष्य की तरह जब मैंने ग्रहण किया, जो शिल्पा मैडम ने सिखाया, एक शिष्य की तरह जब मैं ग्रहण करता हूं, जब खरे जी मुझे कुछ बताते, because he is the specialist in that field, और उसको मैं इंप्लीमेंट करता हूं। अगर कोई चार्जेस है तो वो चार्जेस दे करके जब आप उसको इंप्लीमेंट करते हैं, एक शिष्य जब बनते हैं, Disciple, और Disciple से आता है discipline, and that is your greatest संपत्ति। ये अगर है, पैसा कहीं नहीं जाएगा मेरे दोस्त। So let me start sharing the screen once again. मैं अभी बहुत ज्यादा ओपिनियंस बीच बीच में नहीं लिख रहा हूं, एंड दैट इज वाई मेरी किताब में एक चैप्टर है, हम्म, और Discipline किस Disciple ऑफ वन मतलब क्या? Disciple ऑफ वन मतलब क्या? वो एक चीज जिसमें आप टॉप लेवल पे जाना चाहते हैं। बार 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 न जाने कितनी बार मैं, मैं भूल चुका हूं। मैं बोलता हूं यार पांच धंधे मत करो, एक धंधे में वर्ल्ड क्लास बनो। Discipline for that one thing जिसमें आप टॉप पे जाना चाहते हैं। मेरे लाइफ के दस गोल्स नहीं है, एक गोल है। ठीक है, अब उस समय शादी कर ली, बच्चे हो गए, तो चलो वो एक, एक प्रायोरिटी, बच्चे नहीं, एक, एक, एक बेटी है तो वो एक है, बट बाकी की चीजों में that one thing, because Renuka Diagnostics is also now automated, that one thing, Bharat को आत्मनिर्भर बनाना, that is that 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 one thing. ये है Discipline. Discipline किसी एक चीज के लिए, and then that discipline makes you free. मेरी जो किताब है गॉड प्रपोजेस मैन डिस्पोजेस, <clears throat> मेरी जो किताब है गॉड प्रपोजेस मैन डिस्पोजेस, उसमें एक चैप्टर है, उसमें कहा गया है discipline makes you free. How does it make you free? Because discipline gives you a lot of wealth. Physical wealth क्या है? फिजिकल Wealth है मनी। <clears throat> फिजिकल Wealth क्या है? Health. जब मैं हेल्दी हूं, आई एम फ्री। वो Discipline जिससे मुझे Health बनाने को मौका मिलता है, I am free to do great things for this country. क्योंकि अगर Health नहीं है, I will not be able to do those great things for the country. Hello, आप अपने फील्ड में, आप अपने फील्ड में बहुत ऊंचाई पर जाना चाहते हैं, राइट? Discipline एंड तो ऊंचाई पर जाना चाहते हैं, उसके लिए यू नीड Discipline. और when you are disciplined, you have health, you have money, you have other resources. When you are disciplined in talking to people, you make relationships. जब आप disciplined होते हैं आ, आ, लोगों को समझने में, आप जब आप disciplined होते हैं डेली पढ़ने में, जब आप disciplined होते हैं चीजों को इंप्लीमेंट करते में, now you are free to reach whichever height you want to reach.
मुझे एक दिन भारत रत्न चाहिए है इस देश के लिए, ये काम करने के लिए, ये पाने के लिए, ये, ये पा, now I will, will be free when I am disciplined, I will be free to get this approach. Otherwise दस ठो एवरेज चीज जो है अधिकतर लोग जो पाते हैं जिंदगी में, उसमें मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है, because the curse of average works there. कि अल्टीमेटली कुल जमा कुछ ऐसा खास हुआ नहीं, आए जिए मर गए खत्म हो गए। ये मानव जन्म का अर्थ क्या हुआ? Discipline makes you free. Discipline की सुबह सुबह रोज वो आधा घंटा वर्कआउट करना है, it gives you good health, it makes you free to fly, to climb ten stairs of step, दस सीढ़ियां uh, जो चढ़ने का आपको फ्रीडम मिलता है उससे। Discipline makes you free, discipline doesn't bind you. कई लोगों का उल्टा जो है कंसेप्शन रहता है कि Discipline से तो मैं बंध जाता हूं। नहीं, एक student है, Discipline है डेली वो दो घंटे पढ़ाई का, वो दो घंटे पढ़ाई करके ही becomes free to do great in his career. Discipline freedom के लिए होता है, Discipline आपको बांधने के लिए नहीं होता। और ये Discipline मैं, मैं आपकी लाइफ में लाना चाहता हूं कि आप अपना प्लान बनाएं, अपनी स्ट्रेटेजी बनाएं। Now what is strategy sheet? Strategy sheet is a discipline. हम अगले तीन साल क्या करेंगे, क्या नहीं करेंगे, it is a discipline. Discipline makes you free. अब हमको पता है किस रास्ते नहीं जाना, अब मेरे को मेरे मन में डाउट नहीं रहेगा, डायलेमा नहीं रहेगा किस रास्ते जाऊं, इस रास्ते जाऊं या ना जाऊं, जाऊं या ना जाऊं। जैसे फॉर एग्जांपल एक बड़ी अच्छी चीज मैंने अभी आ, सीखी, यस दिनेश अरोरा जी ने लिख दिया, जान है तो जहान है, Wealth है तो महान है। यस, Wealth है तो महान है और आ, वो, वो सब है तो आ, स्वास्थ्य है तो धंधा है, स्वास्थ्य नहीं है तो आप धंधा नहीं कर सकते। सो, मुझे रिसेंटली एक चीज जो है वो पता चली जिससे मेरे को और लाइफ की क्लैरिटी मिल गई। कई बार हमको डाउट होता है, यार ये गुलाब जामुन रखा है, खाऊं या ना खाऊं, खाऊं या ना खाऊं, ये वहां पे जाऊं, ये वो पार्टी में वो खाऊं या ना खाऊं। मुझे अब एक रूल मिल गया, एक Discipline का रूल मिल गया अपने Health के लिए। अगर मन में सवाल उठता है कि खाऊं या नहीं खाऊं, खाऊं या नहीं खाऊं, मतलब नहीं खाना, सिंपल सीधी बात। अगर कोई डाउट ही नहीं है तो आप जाओ, खाओ, एंजॉय करो, ये करो। अब आपने दो रोटी ले ली, तीन रोटी ले ली, चौथी यार लूं या नहीं लूं, मतलब नहीं लेना है, नको मला, झालं, हो गया। Now that is clarity, that is discipline, and that keeps me healthy and free to achieve whatever I want to achieve in life. Discipline makes you free. ये एक बहुत बड़ा सेंटेंस आप लिख लीजिएगा, और मेरी जो किताब है उसके ऊपर में पूरा एक ही चैप्टर है, Discipline makes you free. So what we are teaching you is all these things. हम आपको Wealth दे रहे हैं to focus on one goal. जैसे मैंने अपना एग्जाम्पल भी दिया, ठीक है। अब अगेन Discipline, Discipline का अब आपके Business में क्या ही है। आप बोलोगे सर आप तो, अ, पर्सनल लाइफ का बता रहे हो, Business के से रिलेटेड भी तो कुछ बताओ। तो चलो मैं Business के रिलेटेड बताता हूं। <clears throat> आप अगर अपनी स्ट्रेटेजी शीट बनाते हैं, या अगर आपने अभी तक नहीं बनाई है तो 18, 19 और 22 दिसंबर को स्ट्रेटेजी शीट का कार्यक्रम होने वाला है, उस पर आप आइए और आपको अपने 3 साल का Discipline मिल जाएगा, क्या-क्या हमको करना है, क्या-क्या नहीं करना है। दूसरा, आ, आ, Business के Discipline की मैं बात करता हूं। एज एन एंटरप्रेन्योर, जब मैं आप, आपको बोलता हूं कि डेलीगेट करो, डेलीगेट करो, डेलीगेट करो, इट इज अ Discipline कि हर वो काम जो कोई और कर सकता है मैं नहीं करूंगा। That is a discipline in your business. मैं बोल बोल के गला सो, अभी मेरे को थोड़ा सा सर्दी जुकाम हुआ इसलिए थोड़ा सा माफ कीजिएगा अगर आवाज थोड़ी सी मफल्ड आ रही है तो, लेकिन ये क्लैरिटी है एज अ बिजनेसमैन, ये मेरा, अ, Discipline है कि हर वो काम जो कोई और कर सकता है रेणुका डायग्नोस्टिक्स में वो मैं नहीं करूंगा, और आने वाले समय में Life Champions Ecosystem में भी यही होगा। A series of leaders who are doing things which, which, uh, I, I will not be doing, और उससे मुझे freedom मिलता है रेणुका डायग्नोस्टिक्स को और बढ़ाने के बारे में सोचने का। Because you do not follow this discipline, because आप एक टीम नहीं बनाते हो। अरे एक आदमी तो रखो यार, एक आदमी तो रखो जिसको वो कुछ काम कराओ जो तुम ये करो। मैं थोड़ी बोलता हूं कि 7 घोड़ों के साथ मैनेजर अपॉइंट कर दो, नहीं, अभी आपकी इतनी Wealth नहीं बनी। Wealth तब बनेगी जब आप एक आदमी तो रखो और कुछ काम जो तुम्हारे लायक नहीं है उसको करो, सिखाओ उसको, ताकि बाद में आज जो तुम कर रहे हो उसके वो, वो सब काम भी कोई और करे और तुम उसके ऊपर में जाओ। अगले 2 दिन I am going to meet 3 ministers of Chhattisgarh and 2 secretaries. I have the freedom to do so because I do not fear कि यार ये इधर रेणुका का क्या होगा, रेणुका वो लैब चलती रहेगी। I have the freedom to expand it. पर अगर मैं Discipline में नहीं हूं और हर वो काम करता हूं जो कोई दूसरा कर सकता है, मैं सुबह से शाम तक यहीं फंसा रहूंगा और वो freedom मुझे नहीं मिलेगा कि अपने Business को ग्रो कर सकूं जो आप सब करना चाहते हो। Discipline gives you freedom. तो एक बिजनेसमैन का Discipline है कि he work on the business, not in the business. और यही आप नहीं करते हो, अगर काफी लोग नहीं करते हैं क्योंकि मन में कोई डाउट है या कुछ है, तो फिर फंसे रहो, फिर फंसे रहो, वही 80% में रहो। Good is the opposite, good enough है ना, ग्रेट तो कभी बन नहीं सकोगे, फिर रोजमर्रा की जिंदगी में फंसे रहोगे तो। Good is the opposite of great.
मैं कम से कम अपने बारे में तो बोलना चाहता हूं, I want to become the great, the greatest ever who lived in this country. और उसके लिए मुझे फ्रीडम चाहिए, तो मुझे वो सब चीजें सीखनी पड़ेंगी जो मैंने अपने गुरुओं से सीखी। <clears throat> Because discipline makes you free. तो एक, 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 एक बिजनेसमैन का Discipline क्या है? बिजनेसमैन का Discipline है to work on the business. और टीम का Discipline क्या है? टीम का Discipline क्या है? वर्किंग इन द business. जो Discipline आप उनको सिखाओगे। तो क्यों ये सब इंप्लीमेंट करना भाई, क्यों ये सब हम इतने सारे आपको सिखा?
मेरे से कर दे।
Because from averageness we want to take you to greatness. इसीलिए ऋषि सर का सेशन होता है, उनको क्या पड़ी है सिखाने की? हो गया ना, पैसा जमा हो गया Life Champions Ecosystem का। क्यों ये मैं आज का सेशन, बाकी सभी टेक्निकल चीजें, न्यू नॉलेज छोड़ करके क्यों ये आज का मैं सेशन ले रहा हूं? आपको क्लैरिटी देने के लिए कि शायद कहां पर आप चूक कर रहे हो, कहां पर आपकी सोच में कमी है, क्लैरिटी में कमी कहां पर है। मैं नहीं बोलता कि हर नॉलेज को, अरे कुछ तो इंप्लीमेंट करके अपने स्ट्रैटेजी शीट के हिसाब से तो काम करना शुरू करो। तो <clears throat> ये, आ, आ, यहां पर है। सो अगेन, तो धर्म क्या है, मुझे एक बात बताओ। इसके ऊपर भी मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो बनाया। एक बिजनेसमैन जो होता है वो एक इंजन ड्राइवर की तरह होता है। एक ट्रेन है जो business है, या आपकी लाइफ है, या business है समझ लो। Business एक पूरी ट्रेन है, ट्रेन का एक इंजन है और पीछे डब्बे हैं बहुत सारे। और ट्रेन का जो इंजन ड्राइवर है उसका क्या, क्या काम है, उसका क्या धर्म है, मुझे बताइए। पीछे जाके देखना खाना मिला कि नहीं मिला एस फोर में। हम्म, इंजन ड्राइवर का क्या धर्म है, वो जाके देखना, बोले वहां पे पानी नहीं आ रहा है, टॉयलेट खराब है, चलो टॉयलेट में एक वहां पे खड़ा होके टॉयलेट करा, ट्रेन कहाँ जाएगी फिर? हर बार ट्रेन को रोकेगा, पीछे जाएगा, देखेगा वहां पे अरे बिना टिकट वाले घुस गए, रोकी ट्रेन, गया पीछे, बिना टिकट वालों से डील किया, फिर ट्रेन आगे बढ़ी। अरे बोले नहीं नहीं नहीं, अरे बोले वहां पर जो है वो एक किसी ने चेन खींच दी, तो उतर के गया, पर्ची काटा, बोले क्यों चेन खींची, ये ट्रेन रोक दी। जब एक बिजनेसमैन अपने धर्म का पालन नहीं करता तो business की गाड़ी ऐसी ही चलती है। अरे वहां पर सीरीज ऑफ लीडर्स होते हैं, टिकट चेकर होता है देखने के लिए, भैया कौन टिकट लिया नहीं लिया, बर्थ अलॉट हुई कि नहीं हुई, बिना टिकट कौन चढ़ा, अनऑथराइज कौन चढ़ा, उसको वो देखता है। इंजन ड्राइवर को उसकी फिक्र नहीं होती। सफाई कर्मचारी होते हैं जो देखते हैं जो साफ सफाई है कि नहीं है, ये है। भोजन वाले कर्मचारी होती है, पैंट्री कार होती है, ये होती है, भोजन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। In the work business they are working in the train, in the train, in the train. The, the engine works on the train, the engine driver works on the train.
वहां पर टेक्नीशियंस जो होते हैं वो देखते हैं एसी का टेम्परेचर कम करना है, ज्यादा करना है, कुछ ये हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्या हो रहा है, कैसा क्या हो रहा है। बाकी दूसरा स्टाफ रहता है जो देखता है जहां पे स्टेशन पे ट्रेन रुकी तो वो पेपर वर्क वगैरह बराबर हुआ कि नहीं हुआ, क्लियरेंस मिला कि नहीं मिला। इंजन ड्राइवर का एक ही काम होता है, इंजन ड्राइवर बोलता है अपन सही दिशा में जा रहे हैं कि नहीं जा रहे, कहाँ जाना है हमको। ऐसा तो नहीं कि कलकत्ता जाना था और बठिंडा की तरफ चली हमारी गाड़ी। अधिकतर लोगों को कलकत्ता जाना है और गाड़ी जा रही है बठिंडा। बोले यार कहां पहुंच गए हम, ये कहां आ गए हम, यहां तो आना ही नहीं था हमको। इंजन ड्राइवर का एक काम, गाड़ी सही दिशा में जा रही कि नहीं जा रही, गाड़ी की स्पीड मेंटेन करना, गाड़ी सही दिशा में जा रही कि नहीं जा रही। बट यहां पर हो ये रहा है कि हर तीन किलोमीटर के बाद रुक करके उसको पीछे जाके देखना पड़ रहा है, तो गाड़ी रुक जाती, फिर थोड़ी आगे बढ़ी नहीं फिर रुक जाती, कभी कभी तो पीछे ले जाना पड़ता है गाड़ी को, वापस पिछले स्टेशन पे ले जाना पड़ता है। तो एक इंजन ड्राइवर का धर्म है कि वो देखे कि दिशा देखे, और पूरी बाकी की टीम का जो है वो ये है कि वो दशा देखे ट्रेन की। इंजन ड्राइवर को कभी भी, मुझे एक बात बताइए, आप फ्लाइट में जा रहे हैं, क्या आप चाहेंगे कि पायलट जो है वो डिस्ट्रैक्टेड रहे, उसका ध्यान इधर उधर रहे? क्या आप चाहेंगे कभी भी हम्म कि पायलट का ध्यान इधर उधर रहे? हम्म आप चाहेंगे? नहीं चाहेंगे ना। आप चाहेंगे पायलट का ध्यान भैया मेरे को लैंड करवा देना, मतलब सही साठ लैंड करवा देना। देखो प्लेन लैंड तो होगा, ये तो पक्का है, कैसे लैंड होगा ये पायलट के ऊपर में डिसाइडेड होता है, है ना। क्योंकि कहा जाता है प्लेन का उड़ना या नहीं उड़ना वो अलग चीज, लैंड तो लैंडिंग तो कंपलसरी। अब प्लेन सही ढंग से लैंड हो, आप नहीं चाहेंगे कि आपका पायलट डिस्टर्ब, तो आपका बिजनेस भी नहीं चाहता कि as an engine driver, as a pilot of your plane आप डिस्ट्रैक्टेड रहे, और वो दैट डिस्ट्रैक्ट नहीं होना is discipline, physical, mental, emotional and spiritual. इसीलिए ये पूरा Life Champions Ecosystem का अस्तित्व है, उद्देश्य है, और आपको जो ये सिखाया जाता है वो हम संपत्ति आपको दे रहे हैं, वो Discipline हम आपको दे रहे हैं जिससे आपका काम जो है वो चलता रहे, राइट। <clears throat> हॉर्स एंड द टोपा, इसका एग्जाम्पल भी पहले आ, मैंने आपको आ, दिया हुआ है, ठीक है। घोड़ा का आपने जो देखा होगा, जो टांगे पे जो घोड़ा चलता है, अब घोड़ा का हमारी आंखें ऐसे सामने रहती है, घोड़े की आंखें ऐसे साइड में रहती है, उसको थोड़ा थोड़ा सामने का दिखता है, दोनों आंखें मिला के थोड़ा सा उसको सामने का दिखता है, लेकिन घोड़े का सिर और बनावट ऐसी रहती है कि उसकी आंखें साइड पे रहती, उसको दुनिया भर का दिखता है, रोड उसको कम दिखता है। पर घोड़े का धर्म क्या है, टांगे वाले घोड़े का धर्म क्या है, बराबर रोड पे चलना।
तो उसके लिए क्या करते हैं? Anyone would like to know? हाथ उठाइए, क्या करते हैं उसके लिए कि घोड़ा बराबर चले, उसका ध्यान सामने की तरफ रहे? क्या करते हैं? यस, क्या करते हैं? यस महावीर प्रसाद जी बताइए क्या कहते हैं? मैं सिर्फ एक व्यक्ति को मौका दूंगा। दर्शन जी बहुत अच्छे से जानते हैं, आ, पर बताइए।
हेलो।
हाँ महावीर जी बताइए, मैं सिर्फ एक को ही मौका दे पाऊंगा।
सर।
बोलिए, क्या करते हैं घोड़े को?
सर वो घोड़े के घोड़े के कान के ऊपर ऐसे आंख के ऊपर वो बांध देते कपड़ा ताकि उसको।
हाँ, क्या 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 बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं?
उसका नाम तो सर मैं भूल रहा हूँ, पर वो कपड़ा हैं।
हाँ नहीं, कोई बात कोई बात नहीं। हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ की भाषा में उसको बोलते हैं टोपा, कि टोपा लगा दिया करके, वो आ, आ, उसको बोलते हैं टोपा लगा दिया।
अच्छा।
मतलब क्या होता है कि इधर उधर का उसको दिखता नहीं है, वो डिस्ट्रैक्ट नहीं होता, बिदक नहीं जाता। नहीं तो पता चला इधर से कोई हाथी आ रहा है और वो बिदक जाए।
हाँ।
उसका वो टोपा लगा देने की वजह से उसके इधर का विजन पूरा ब्लॉक हो जाता है और सिर्फ वही विजन जो सामने का रोड उसको दिखाता है, सिर्फ वहीं पर वो रहता है।
जी sir.
Like an like an engine driver, like an engine driver. Yes, thank you, thank you Mahavir ji. तो वो Business का टोपा, वो लाइफ का वो टोपा जो Business में भी पहनना है, लाइफ में भी पहनना है कि भैया पहुंचना कहां पर है, और बाकी की चीजों को नजरअंदाज करना, बाकी की चीजों को इग्नोर करना। अब मैंने अपने जीवन का भी एक लक्ष्य बना लिया, मैं शादियों में और वो उस पर्वों में नहीं जाता हूं, अगर डेथ होती है तो मैं जाता हूं, मैं ज्यादा रिश्तेदारी नहीं निभाता हूं। आप मेरा अगर रायपुर वाला प्रोग्राम अगर सुना होगा तो आप जानेंगे उसको। मैं ज्यादा रिश्तेदारी नहीं निभाता हूं, मैं ज्यादा दोस्त नहीं बनाता हूं, क्योंकि वो मेरे माइंड को डिस्ट्रैक्ट करते हैं। There are a few set of friends जो मेरे वैल्यू सिस्टम में फिट होते हैं और मैं उनके साथ जहां जितना जैसा, मैं शादियों में नहीं जाता हूं, मैं इधर उधर वो रिश्तेदारी ये वो मैं नहीं करता हूं। मेरा क्रिटिसिज्म भी होता है, मैं नहीं जाता हूं क्योंकि मैंने वो टोपा लगा के रखा है। या तो रिश्तेदारी निभा लूं, दुनिया भर की रिश्तेदारी निभा लूं, या फिर कुछ अचीव करूं लाइफ में। क्योंकि अगर मैंने ज्यादा दोस्ती यारी की, रिश्तेदारी की, ये वो पार्टियां महफिलें अगर मैंने की तो मैं डिस्ट्रैक्ट हो जाऊंगा। हाँ, अगर विश्व रिकॉर्ड बनाने की सबसे ज्यादा महफिलें पार्टियां किसने की, वो अगर किसी का लक्ष्य है तो वो एक अलग बात है, बट मेरा लक्ष्य अलग है। एनीथिंग, वो मैंने टोपा लगा के रखा है, मैं रिश्तेदारी नहीं निभाता, वो चाहे मेरे इन-लॉज की तरफ के हो, चाहे मेरे कजिन्स की तरफ के हो, या मैं मेरे दूसरी तरफ के हो, मैं ज्यादा इंटरेक्ट नहीं करता, व्हाट्सएप मैसेजेस के जवाब नहीं देता, क्योंकि एक जवाब से एक जवाब, एक जवाब, डिस्ट्रैक्ट होने में थोड़ा भी समय नहीं लगता, मन चंचल होता है।
राइट? नहीं मैं करता ज्यादा रिश्ते, कुछ ये नहीं, कोई ज्यादा यार दोस्त नहीं मेरे, मेरे शहर में, मेरे स्कूल के टाइम के बहुत सारे, बस बहुत बहुत फॉर्मल रिलेशन रखता हूं मैं। That is my discipline and because of that I do miss out on some fun, I do miss out on some fun. अगर disciplined खाना खाना है, मैं रसमलाई रबड़ी जो है जैसे मन चाहिए मैं नहीं खा सकता, but it is okay because वो नहीं खाना मेरे Discipline में है और उस Discipline से मैं फ्री होता हूं कि मेरा स्वास्थ्य अच्छा रहता है और एक दिन मैं देश के लिए ये सब कर सकता हूं। I do miss out on things. अब डेफिनेटली कोई शादी हो रही है, वो मेरे आ, साले के उसमें जो है मेरे इन-लॉज की इसमें एक शादी थी, सब लोग गए थे, वो एक्सपेक्ट कर रहे थे मैं भी जाऊं, मैं नहीं गया। वहां बहुत मजा आया, वो कुछ उनका संगीत वंगीत का कार्यक्रम था, ये वो था, सब था। मेरे को सब बाद में फोटो वोटो दिखा है, आ, मतलब आ, जो आ, आ रहे थे कुछ जो मैंने देखे, lot of fun and frolic happened there. I missed out on that, but I am okay with it, I am still okay with it, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ऐसे इसका मुझे चस्का लग जाए, क्योंकि वो मेरा मूल उद्देश्य नहीं है जीवन का। तो जो चीजें आप मिस आउट कर जाते हैं, those things are worth missing out. लिख लो इसको, the things you miss out are the things worth missing out. और यही मेरे स्क्रीन के ऊपर में भी लिखा हुआ है, जो चीजें आप मिस करते हो इस Discipline के चलते, जो चीजें आप मिस करते हो, आप मिस करोगे देर रात तक सोना आप मिस करोगे, सॉरी देर सुबह देर तक सोना आप मिस करोगे, but it is worth missing out because you will have a healthy body. वो अंट शंट खाना, वो रबड़ी रसमलाई खाना, वो दबा के नॉनवेज जो है वो पेल देना, दारू मुर्गा से पेट भर लेना, उसका जो मजा है, you will miss out on that, but it is worth missing out because वो Discipline आपको ऐसी जगह पे लेकर के जाएगा। जिंदगी में सब कुछ हासिल नहीं किया जा सकता। आप हर मूवी नहीं देख सकते, आप हर सीरियल नहीं देख सकते, आप हर किताब नहीं पढ़ सकते, आप हर व्यक्ति को दोस्त नहीं बना सकते। Decide, right, decide the difference between कि ये हम जो है वो प्लेजर के लिए कर रहे हैं या हम किसी मिशन uh, के लिए कर रहे हैं। एंड दैट इज द वो जो कंफ्यूजन जो रहता है, जो हम फिर कभी किसी चीज के लिए बात करेंगे। So again, the things you miss out are the things worth missing out.
Hello friends, मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपकी उम्मीदों पे खरा उतरा होगा और इससे आपकी लाइफ और Business में एक पॉजिटिव चेंज आएगा।
ये पॉजिटिव चेंज तभी आएगा जब आप इस वीडियो को सिर्फ देखेंगे और सुनेंगे नहीं, बल्कि इसमें कही हुई बातों को अमल में भी लाएंगे, क्योंकि एक्शन लेने से ही आपको लाइफ में रिजल्ट्स मिलेंगे। किसी भी अन्य जानकारी के लिए, हमारे दूसरे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स के लिए, हम और आप लॉन्ग टर्म कैसे जुड़ सकते हैं, इन सब की जानकारी के लिए यहाँ पर दिया हुआ जो हमारा वेबसाइट पोर्टल है Ajay shesh dot in, उस पर जाएं और सभी जानकारी आपको मिलेगी। आपके उज्जवल भविष्य की, बिजनेस की लाइफ की मैं कामना करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।